So hey guys, neuzboy तो हम बात करते हैं dhruv rathee वर्सेस elvish yadav के बारे में। जैसे कि मैं आपको कल के वीडियो में बताया था कि elvish yadav जो dhruv rathee को एक्सपोज करते हुए वीडियो अपलोड किए थे उसका रिप्लाई dhruv rathee कर दी। एंड जो dhruv rathee का रिप्लाई वीडियो है उसमें काफी क्रेजी रिस्पॉन्स मिल रहा है। सिक्सटीन आवर्स के अंदर अंदर इस वीडियो में इलेवन मिलियन व्यूज हो चुके हैं, रियल टाइम में और भी ज्यादा है। एंड इस वीडियो में one point four million likes already हो चुके हैं। जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करूंगा one point five million plus likes हो चुका होगा। एंड elvish yadav जो वीडियो अपलोड किए थे dhruv rathee को एक्सपोज करते हुए उसमें टोटल व्यूज है सिक्सटीन मिलियन एंड लाइक्स है वन पॉइंट फाइव मिलियन। और बहुत सारे elvish yadav के फैंस elvish yadav का एक क्लिप को शेयर कर रहे हैं एंड वो dhruv rathee को बता रहे हैं कि उन्होंने elvish yadav का एक आधा क्लिप को शेयर किया है अपने आप को सही दिखाने के लिए। पहले मैं आपको dhruv rathee का वीडियो को वो वाला क्लिप दिखाता हूँ, आप देखिए।
एल्विश ने अपने एक वीडियो में अखिलेश यादव को सपोर्ट दिखाया था।
वैसे हम तो भाई अखिलेश के सपोर्टर है भाई, यादव बिरादरी जिंदाबाद कर रखी है हमने पूरे यूपी में। तो भाई बताओ कि क्यों ना करें हम अखिलेश को सपोर्ट।
अखिलेश यादव के अलायंस पार्टनर कौन है? राहुल गांधी। तो अगर ये राहुल गांधी को देशद्रोही ठहरा रहा था वहां पर अपने वीडियो में, तो ये खुद भी देशद्रोही हुआ।
जो elvish yadav का वीडियो दिखाया उसका पूरा क्लिप अभी elvish yadav के फैंस शेयर कर रहे हैं, वो आप देखिए।
रामचंद्र।
रामचंद्र नाम है आपका भाई। यार तुम बिल्कुल सही जगह रहते हो और सही नाम है तुम्हारा। किसको सपोर्ट है तुम्हारी?
B J P.
B J P को सपोर्ट है तुम्हारी?
Yogi ji.
भाई बीजेपी का तो पलड़ा भारी है भाई यूपी में। मैंने पूरे दो लोगों से पूछा, दोनों ने बीजेपी बोला भाई। इसका मतलब तो यही है भाई यूपी में बीजेपी
सौ परसेंट रिजल्ट, <laughs> सौ परसेंट
सौ परसेंट जीत गई। मैंने अपना सर्वे करा दो लोगों का, उसमें भाई बीजेपी जीत गई। और भाई अखिलेश जीत गया बाई चांस, फिर क्या होएगा?
जानते नहीं है, जानते नहीं है अखिलेश के जीतने का।
हैं? अखिलेश को जानते नहीं? योगी दोस्त है बचपन का है।
नहीं चांस।
चांस नहीं है, चांस।
अच्छा चांस नहीं, अच्छा अच्छा <laughs> अखिलेश का चांस ही नहीं करा भाई सीधा। चलो भाई बहुत बढ़िया। हाँ वैसे हम तो भाई अखिलेश के सपोर्टर है भाई, यादव बिरादरी जिंदाबाद कर रखी है हमने पूरे यूपी में।
हाँ,
तो भाई बताओ कि क्यों ना करें हम अखिलेश को सपोर्ट।
बिल्कुल करें सर, हम अपना करेंगे, आप अपना करें।
हाँ यही सुनना चाहता था। अगर भाई नु कहता ना कि नहीं योगी को करो योगी करो तो मैं मेरे को अच्छा नहीं लगता, पर भाई ने बोला जिसको भाई दिल करे सपोर्ट करो, और तुम में से भाई तुम्हारा जिसको दिल करे सपोर्ट करो, पर अपना भाईचारा खराब मत करना इस चीज के पीछे कि भाई अपने पॉलिटिकल व्यूज चेंज होते हैं इसलिए भाईचारा खराब कर दिया। सही कह रहा हूँ ना? ठीक है, तो अब हम जा रहे हैं एयरपोर्ट। और
ऑल्सो गाइस, elvish yadav ने भी dhruv rathee को रिप्लाई दे दिया है। elvish yadav अपने वीडियो में एलिगेशन लगाए थे ना कि dhruv rathee का बहुत सारे गलत लोगों के साथ लिंक है, उन्हीं में से एक है आदिल अमन। लेकिन dhruv rathee बताए थे कि elvish yadav ने अपने वीडियो में जिस आदिल अमन का Facebook प्रोफाइल दिखाया था वो कोई और ही बंदा था जिसको कि बेफजूल में हेट मिल रहा था। मैं पहले dhruv rathee का क्लिप दिखाता हूँ, आप देखिए।
एक और पैंतरा खेला इसने। हर्ष मंदर के साथ मेरा कनेक्शन जोड़ने की कोशिश में ये आदिल अमन को बीच में ले आया। कहने लगा कि आदिल अमन एक्चुअली में अब जर्मनी में रहता है और हर्ष मंदर के साथ काम करता है। इसके लिए इसने एक Facebook प्रोफाइल दिखाई पीछे प्रूफ के तौर पर। और जानते हो क्या दोस्तों, ये किसी और आदिल अमन की Facebook प्रोफाइल थी। लिटरली यहां पर दो अलग अलग इंसानों की बात करी जा रही थी। या तो ये खुद इतना बेवकूफ है कि इसने चेक भी नहीं किया कि यहां पर किसका Facebook प्रोफाइल दिखा रहा है, या फिर ये सही मायनों में अपने व्यूअर्स को बेवकूफ समझता है। वैसे मुझे तो लगता है ये खुद ही इतना बेवकूफ है क्योंकि इसने ये भी नहीं नोटिस किया कि ये वाला जो आदिल अमन था जो मेरे Facebook ग्रुप में था, उसके नाम की स्पेलिंग अलग थी और इस वाले आदिल अमन के नाम की स्पेलिंग अलग है। ये नहीं सोचा इसने कि सेम इंसान कैसे हो सकते हैं।
तो उसी के ऊपर elvish yadav रिएक्ट करें, लिखे ध्रुव भाई नाम की स्पेलिंग चेंज करने से शकल नहीं चेंज होती, आदिल लिखो या अदिल बंदा सेम ही है। नाइस ट्राई ध्रुव भाई, तुम्हारे नाम की स्पेलिंग कितना भी चेंज करो रहोगे जर्मन शेफर्ड ही। और एल्विश का वीडियो बनाने में जिसने हेल्प किया, रिसर्च किया, इंजीनियर एक्सप्लेन्स, वो भी रिएक्ट करे। वो एक ट्वीट करते हैं, अबे भाई इसको काउंटर बोलते हैं क्या, he seriously needs to get some serious education. फिर वो एक ट्वीट करते हैं, कितना अजीब बात है, जिसे खुद रिसर्च करना नहीं आता, स्क्रिप्ट लिखना नहीं आता, वीडियो एडिट करना नहीं आता, वो यूट्यूब क्रिएटर कोर्स सेल कर रहा है। ये तो ट्रेड मार्केट वाले क्रिएटर से भी आगे निकल गया। उसके नीचे एक बंदा पिक्चर शेयर करता है, आप देख सकते हो, एंड वो लिखता है हैशटैग आपका पिल्ला dhruv rathee. तो उसका इंजीनियर एक्सप्लेन्स रिप्लाई करते हैं के नेम का पत्ता वाज पर्सनल। और इंजीनियर एक्सप्लेन्स dhruv rathee का एक इंटरव्यू का क्लिप को शेयर करते हैं जो उन्होंने दिया था प्रखर के प्रवचन के चैनल पर, जहां पे dhruv rathee खुद बता रहे हैं कि यस उन्होंने पास्ट में आम आदमी पार्टी के साथ काम कर रखा है। मैं वो क्लिप दिखाता हूँ, आप देखिए।
I say impressed maybe is the right word, or you're significantly um, you, you you have a significant liking for the way Aam Aadmi Party does some of its stuff, but it's not clear that you are just like, oh, Aap Bhakt and I'm
I, I volunteered for them in two thousand fifteen.
yeah. Tell me more about that.
Yeah, I made, uh, I edited a video for them and I did some graphic designing for them.
Uh-huh.
So yes, यही है पूरा कंट्रोवर्सी। Let's see Elvish Yadav को कुछ रिएक्शन आता है, फिर वो रिप्लाई वीडियो लाता है तो मैं आप लोगों को बता दूंगा। ऑल्सो जैसे कि dhruv rathee ऑलरेडी बता चुके अपने वीडियो में, वो पार्ट टू भी ला रहे हैं उस वीडियो का। Let's see वो पार्ट टू भी कब तक आता है। तो चलिए नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें, ajaz khan के बारे में। इनको भाई बहुत ज्यादा हेट मिल रहा है। कुछ साल पहले कंट्रोवर्सी चला था, आपको पता होगा, टिकटॉक वर्सेस यूट्यूब। उसी टाइम carryminati एक वीडियो अपलोड किए थे जहाँ पे उन्होंने ajaz khan को भी रोस्ट किया था। इसके बाद वो carryminati के ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा हो गए थे, वो कुछ वीडियोस वगैरह पोस्ट किए थे। बाद में फिर ajaz khan के बेटे ने ajaz khan को बताया कि carryminati बहुत बड़ा क्रिएटर है, माफी मांग लो। एंड then फिर ajaz khan माफी भी मांगे थे। तो कल ajaz khan अपने INSTAGRAM पर एक वीडियो पोस्ट किए carryminati के साथ, जहां पे वो carryminati से जबरदस्ती सॉरी बुलवा रहे थे। मैं वो वीडियो दिखाता हूँ, आप देखिए।
ऐसा नहीं होता ना बेटा, कोई कोई ऐसा भी दिखता हमारे जैसा। ये कैरी है, कैरी मेरे को रोज किया था, सॉरी बोल दे मेरे फैन लोग। लेकिन कभी कभी क्या होता है, हर बिल में हाथ नहीं डालने का, सब में चूहा नहीं होता है, किसी किसी में सांप भी होता है। बस।
उसी वीडियो को शेयर करते हुए ajaz khan लिखे, मैंने प्रॉमिस किया था मेरे बेटे से और मेरे फैंस से, आज मैंने पूरा कर दिया। पठान जान से जाए लेकिन जुबा से नहीं जाए। इस वीडियो के नीचे उनको बहुत ज्यादा हेट मिल रहा है। कुछ कुछ कमेंट्स भी आप देख सकते हो ना, रीड कर सकते हो पॉज करके वीडियो। ठगेश भी अपने ब्रॉडकास्ट चैनल पर लिखे, Ajaz Khan I think is the biggest clown. तो चलिए नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात कर चुके अरमान मलिक के बारे में। तो यूट्यूबर अरमान मलिक से रिलेटेड एक वीडियो वायरल जा रहा है। तो क्या अरमान मलिक कुछ साल पहले अरेस्ट हो चुके हैं? मे बी वो जो वीडियो वायरल जा रहा है वहां पे वो एफ I R का कॉपी भी दिखाता है, वो आप खुद देखिए।
तेरा बेटे ये है गाइस इसका ये एफ I R हुई थी इस पे जो इसकी, ठीक है। और केस भी क्या था मैं बताता हूँ। अरमान सुन संदीप उर्फ अरमान मलिक तेईस नौ दो हजार उन्नीस तो अरेस्ट हुआ था। तेरे पे क्या क्या धारा दी है? तीन सौ अट्ठाईस, तीन सौ तेईस, तीन सौ चौवन, three seventy six A, three sixty six. तेरे ही है ना ये? देख और ये कोई लड़की का केस नहीं था, ये इसके पास लड़की काम करती थी, ये निहाल विहार एक जगह दिल्ली में।
तो चलिए नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें jj communication के बारे में। इनका एक दुकान है, आपको पता होगा, जहाँ पे बहुत ज्यादा भीड़ लगता है। एंड कल के दिन भी उनके दुकान में बहुत ज्यादा भीड़ लग गया, लेकिन अब से उन्होंने डिसाइड किया कि वो शॉप में जाएंगे ही नहीं, क्योंकि बहुत ज्यादा भीड़ होता है। वो जहाँ पर रहते हैं वो रेसिडेंशियल एरिया है, जो लोग रहते हैं आसपास उनको डिस्टर्ब होता है, उनको डर रहता है कि कहीं कुछ चोरी वगैरह ना हो जाए। jj communication क्या कहे आप देखिए।
बहुत ही ज़रूरी बात है। अभी जैसे आपने देखा आज भीड़ बहुत ही ज़्यादा थी, बहुत ही ज़्यादा, और बाद में बहुत ज़्यादा बढ़ भी गई थी। तो फाइनली एक छोटा सा डिसीजन ले रहा हूँ, मैं शॉप पर नहीं आया करूँगा अब। वो भी रीजन बिहाइंड इसके ये है कि जो हमारी शॉप है ना वो रेजिडेंशियल एरिया पे है बेसिकली। जो फ्रंट है उसका कमर्शियल है, बैक साइड टोटली रेजिडेंशियल है। जो रेजिडेंशियल लोग हैं उन्हें बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं, बहुत सारे लोग गलियों में घुस जाते हैं, घरों के आगे खड़े हो जाते हैं, वेट करते हैं। तो इससे जो रेजिडेंशियल पीपल्स हैं उनको इस चीज़ की प्रॉब्लम्स रहती है, मतलब उनकी जायज़ है प्रॉब्लम, उनको डर रहता है कोई चोरी चकारी ना हो जाए, कुछ ना हो जाए, क्योंकि देखो गैदरिंग बहुत ज्यादा हो जाती है, जो फुटपाथ आगे पीछे पता नहीं कैसे कैसे लोग कहाँ कहाँ से, हर तरीके का लोग मिक्स होता है। देखो मैं किसी को पर्सनली टारगेट नहीं कर रहा, बट मैं बता रहा हूँ बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है, इस वजह से मैंने ये डिसीजन लिया है, अब शॉप पर नहीं मिलेंगे कभी ना।
तो चलिए नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे U K zero seven rider के बारे में। तो ड्रैगन नाइन हंड्रेड करके एक क्रिएटर है जो कई सारे वीडियोस बना चुके हैं U K zero seven rider के अगेंस्ट में, उनको ट्रोल करते हुए, उनको एक्सपोज करते हुए। तो अब क्या हुआ, U K zero seven rider ने ड्रैगन नाइन हंड्रेड को लीगल नोटिस भेज दिया एंड ड्रैगन नाइन हंड्रेड ने माफी मांग लिया। Yes, U K zero seven rider जो वीडियो पोस्ट किए आप देखिए।
ऑनलाइन फेक कंट्रोवर्सीज करने वाले बहुत लोग मिलेंगे, बट जब ये लीगल एक्शन होता है ना, अच्छे अच्छे लोग सॉरी बोल देते हैं।
मुझे एक चीज का दुख है कि इनकी मदर के लिए एक जगह सोशल मीडिया पर मेरे से थोड़ा सा गलत बोला गया, उसका मुझे बहुत दुख है। एंड इनकी मदर से मुझे बहुत मतलब मेरी तरफ से सॉरी है भाई।
तो चलिए नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात कर चुके हैं orry के बारे में। जैसे कि आपको पता होगा जस्टिन बीबर परफॉर्म करने आए थे अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट के संगीत सेरेमनी में। एंड ऑब्वियसली बहुत सारे बॉलीवुड एक्टर्स, इंडस्ट्री के लोग, क्रिकेटर्स भी अटेंड किए थे वो संगीत सेरेमनी, एंड orry भी अटेंड किए थे। तो वो एक वीडियो पोस्ट किया, ठीक है, वो जस्टिन बीबर के साथ गा रहे थे। अब जैसे वो वीडियो वायरल हुआ उनको ट्रोल किया जा रहा है। अनन्या पांडे ने भी उनको ट्रोल किया। पहले मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ, आप देखिए।
Thirteen, I found my first love. I become above. She had me going crazy. I was starstruck. She woke me up daily. Don't need no Starbucks. She made my heart pound. And she got the slip on the she got. It's cool on the playground.
But I really wanna.
She got crazy.
She knows she's got me cause she was And now my because I keep on saying,
Amazing. Keep my say, baby, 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 oh, like baby, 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 no.
Say what?
Baby, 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 no. I thought you'd always be mine. Baby, baby, baby,
Say what?
Baby, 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 no. Like baby, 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 oh. I thought you'd always be mine.
Yeah, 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 Let's go.
yeah, yeah. Yeah, yeah.
Let's go.
Yeah, yeah.
Let's go.
Yeah, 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 yeah. Gone, I'm gone, I'm gone, yeah, I'm gone. Oh! Oh, oh, oh.
Ananya Pandey उसी के नीचे कमेंट करती है why are you shouting at him. Varun Dhawan लिखे I think you outdid him. तो उसका और रिप्लाई करते हैं थॉट्स रॉन्ग फैक्ट्स करेक्ट। एक जने कमेंट किया Justin Bieber regretting his decision after giving mic to Orry. तो उसका और रिप्लाई करते हैं if you are gonna be jealous and hate at least put a more logical comment. एक जन लिखा था Orry went from when I was thirteen I found my first love blah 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 ever come above. तो उसका और रिप्लाई करते हैं yeah so what did you do. M B A चाय वाला भी एक कमेंट किए थे हंसने वाला इमोजी डालते हुए, आप देख सकते हो। तो चलिए नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें, एक यूट्यूबर के बारे में जो कि काफी ज्यादा वायरल जा रहा है। क्यों? उसके अपकमिंग वीडियो का उसने न्यूज़पेपर पर एड चलाया एंड एड में क्या लिखा है, unboxing my partner on YouTube. Hi, I am Joy, I invite you all to join the unboxing of my new partner. This has never been done before in India. Come and join India's one of a kind unboxing ceremony streaming on YouTube. अगर तो आप वो क्यू आर को स्कैन करते हो तो आप इस वीडियो में पहुंच जाओगे, जो कि अभी तक आउट नहीं हुआ, कल आउट होगा। जिसका टाइटल क्या है, unboxing of my partner C M F phone one by Nothing. ये एक नथिंग फोन का अनबॉक्सिंग हुआ मे बी। तो चलिए नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें urfi javed के बारे में। तो urfi javed का एक वीडियो वायरल जा रहा है जहाँ पे हमें दिखता है वो पूरा ड्रंक है। यस, उनको संभाल के लेके जाना पड़ रहा है, कोई बात नहीं, कभी कभी हो जाता है। तो चलिए नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें Indian women cricketer Smriti Mandhana के बारे में। तो इनका बॉयफ्रेंड कौन है? वो है music composer Palash Muchhal. Yes, ये दोनों पिछले पांच साल से रिलेशनशिप में है। उन्होंने सेलिब्रेट भी किया जो पांच साल उनका कंप्लीट हुआ। यस, आप देख सकते हो दोनों केक काट रहे हैं। बहुत सारे लोग लव रिएक्ट तो दे रहे हैं, लेकिन बहुत सारे लोग रोने वाला इमोजी भी दे रहे हैं, वो क्यों आपको पता ही होगा। तो चलिए नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें एक्ट्रेस श्वेता तिवारी के बारे में। एक बहुत ही पॉपुलर सीरियल कसौटी जिंदगी के एक्ट्रेस थी। पता है जब इन्होंने कसौटी जिंदगी के स्टार्ट किया था उनको पांच हजार रुपए हर दिन मिलता था, लेकिन जब वो सीरियल छोड़ी उनको मिल रहा था two point two five lakh rupees per day. तो समझ सकते हैं यार, सीरियल के एक्टर या एक्ट्रेस भी काफी बढ़िया पैसे कमाते हैं। ऑल्सो बताइए आजकल के जो नए एक्टर्स हैं वो कम पैसों में सीरियल कर देते हैं, जिससे सीनियर एक्टर्स का स्ट्रगल बढ़ता है। तो चलिए नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें द बकवास टॉक के बारे में। तो ये पढ़ सकते हैं ट्रबल में रैंडम सेना कल द बकवास टॉक का एक वीडियो को शेयर किया एंड लिखे, यह व्यक्ति हरि दुबे जिसका INSTAGRAM हैंडल the बकवास टॉक है, अपने सोशल मीडिया पर हिंदू धर्म गुरुओं के खिलाफ अत्यंत अपमानजनक वीडियो बनाकर हिंदू समाज की धार्मिक भावनाओं को आहत कर रहा है। उसने अपने वीडियो में साधु का वेश धारण किया हुआ है और अभद्र गाली दे रहा है एंड वो यू पी पुलिस को भी टैग की। वो जो वीडियो शेयर किया आप देखिए।
अब चाय जो है चाय पत्ती से बनती है और चाय पत्ती एक औषधि है जो दूध का गुण बदल देती है। तो चाय ना पीने से आपको नशा हो जाएगा। अब देखिए जो लोग चाय नहीं पीते हैं वो ऐसे पगला जाते हैं। तो चाय एक नशा है। अब देखिए कई देशों में तो चाय मना ही हो गई है, जैसे चाइना। आप सिगरेट पीते हैं?
नहीं गुरुजी,
आपके दोस्त तो पीते होंगे, तो कभी कहते नहीं है कि लो तुम भी एक कस मार लो?
वो पीते हैं।
कहते हैं गुरुजी, पर मैं पीता नहीं।
अगर एक बार कहें तो, दो बार कहें, आप क्यों नहीं पिएंगे?
नहीं गुरुजी। नहीं। क्योंकि गुरुजी हम गांजा पीते हैं।
विष के समान पानी पी रहे हैं आप लोग, बिसलरी, विष की लरी। आप कौन सा गुटखा खाते हैं?
रजनीगंधा गुरुजी।
आप रजनी का गंधा खा रहे हैं। बताइए ये अच्छी बात है?
नहीं है गुरुजी।
आप नमकीन और दूध एक साथ खा लीजिए, जहर हो जाएगा, निपट जाएंगे आप। क्या दिक्कत है आपको?
हमारी गर्लफ्रेंड हमको बहुत मारती है।
आपकी गर्लफ्रेंड है?
जी गुरुजी।
कितनी?
एक ही है।
प्यार करते हैं आप?
गुरुजी करते हैं।
आप अपने माँ बाप से प्यार करते हैं?
जी गुरुजी करते हैं।
कभी मारा पीटा आपको?
नहीं गुरुजी।
तो बताइए आपसे प्यार कौन करता है?
गर्लफ्रेंड।
अरे माँ।
ऑल्सो रैंडम से ना एक और वीडियो पोस्ट करते हैं द बकवास टॉक का, जहां पर उन्होंने पुलिस का यूनिफॉर्म पहना हुआ है एंड वो अब्यूज वगैरह कर रहे हैं। इसके बाद one one two Uttar Pradesh reply करते हैं, महोदय उपरोक्त प्रकरण की सूचना जिला पुलिस को अवगत करा दी गई है। बेसिकली लखनऊ पुलिस को इसके बारे में बता दिया गया, तो मे भी हो सकता है लखनऊ पुलिस बकवास टॉक के अगेंस्ट में एक्शन ले। फिर रैंडम से ना एक ट्वीट करते हैं, it's been an hour but Lucknow police has not taken cognizance of this case. Lucknow police has emerged as one of the worst performing police under U P police. Not even U P police reply to our complaints. मतलब अभी यूपी पुलिस और लखनऊ पुलिस भी रिप्लाई नहीं कर रहे। तो चलिए नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें, India versus Zimbabwe T twenty match के बारे में जो कि हुआ था कल। बता दो कोई भी सीनियर प्लेयर इस टीम में नहीं है। पहला मैच तो इंडिया हार गए थे, लेकिन दूसरे मैच में उन्होंने क्या ही खतरनाक कमबैक किया। इंडिया पहले बैटिंग करके दो सौ चौंतीस रन मारे बीस ओवर में, सिर्फ दो विकेट्स गवा के। शुभमन गिल जो कि कैप्टन है वो अच्छा नहीं खेल पाए। अभिषेक शर्मा क्या ही खतरनाक खेले, उन्होंने हंड्रेड रन मारे सैंतालीस बॉल्स में। ऋतुराज गायकवाड़ ने भी सतहत्तर रन मारे सैंतालीस बॉल्स में, वो not out रहे लास्ट तक। ऑल्सो रिंकू सिंह उन्होंने भी अड़तालीस रन मारे बाईस बॉल्स में, वो भी लास्ट तक not out रहे। एंड जिम्बाब्वे अठारह पॉइंट चार ओवर्स में ही ऑल आउट हो गए एक सौ चौंतीस रन बना के, मतलब कि इंडिया हंड्रेड रन से वो मैच जीत गए। और तो एक और मैच इंडिया जीत जाते हैं तो टी ट्वेंटी सीरीज जिम्बाब्वे के अगेंस्ट इंडिया जीत जाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें, एक सत्रह साल की लड़की के बारे में जो कि क्लास इलेवन में पढ़ती है, उससे रिलेटेड एक काफी शॉकिंग न्यूज आया है। वो जिस कॉलेज में पढ़ती थी कर्नाटका के कोलार डिस्ट्रिक्ट में, उसी कॉलेज के कैंपस में वो एक बेबी डिलीवर करती है। यस, उसने वुमेन्स टॉयलेट में बेबी डिलीवर किया एक सत्रह साल की लड़की ने। बाद में फिर पुलिस को बुलाया गया उसको एंड उसके बेबी को हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया एंड पुलिस ने एक केस भी रजिस्टर कर दिया। बेसिकली वो जो लड़की है ना वो एक लड़की के साथ रिलेशनशिप में थी for the past two years. तो उस लड़की को पकड़ने में पुलिस लग चुकी है। ऑल्सो पुलिस वो लड़की के पेरेंट्स से भी सवाल कर रहा है कि वो लड़की प्रेग्नेंट थी एंड तुम्हें कैसे पता नहीं चला, एंड वो जो लड़की है उसने अपना प्रेगनेंसी क्यों छुपाया। ये सबका आंसर मिलेगा जब वो सत्रह साल की लड़की पूरी तरीके से रिकवर हो जाएगी, क्योंकि अभी तो उसको हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया है। वो जब ठीक हो जाएगी पुलिस पूछताछ करने वाली है। तो चलिए नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें करण जौहर के बारे में। तो करण जौहर बात किए बॉलीवुड एक्टर्स के बारे में जो कि बहुत ज्यादा चार्ज करते हैं। वो कहे एक्टर्स जो साढ़े तीन करोड़ रुपए का ओपनिंग देते हैं वो पैंतीस करोड़ के फीस का डिमांड करते हैं। उनके हिसाब से जो एक्टर्स बहुत ज्यादा पैसे चार्ज करते हैं उससे फाइनेंशियल क्राइसिस हो रहा है बॉलीवुड में। वो कहते हैं आप पे करते हो स्टार्स को, फिल्म के लिए पे करते हो, इसके बाद मार्केटिंग का खर्चा अलग से आता है and at the end film उतना नहीं कमा पाते। तो चलिए नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें पाकिस्तानी एक्टर फवाद खान के बारे में। तो according to reports Fawad Khan आठ साल बाद बॉलीवुड में कमबैक कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि वो रोमांटिक कॉमेडी मूवी कर रहे हैं एंड एक्ट्रेस होंगी वानी कपूर एंड वो पूरा फिल्म you के में शूट किया जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें मुंबई की एक वुमन के बारे में जिन्होंने भाई अपने पेट डॉग के बर्थडे के दिन उसको ढाई लाख रुपए का गोल्ड का चेन गिफ्ट किया। यस, ये वीडियो बता दूं काफी ज्यादा वायरल जा रहा है। तो चलिए नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें, चैंपियंस ट्रॉफी दो हज़ार पच्चीस के बारे में। तो बीच में ऐसे कुछ रिपोर्ट्स आ रहे थे, आपको पता होगा कि इंडिया फाइनली बहुत सालों बाद पाकिस्तान में जाके चैंपियंस ट्रॉफी खेलने वाले हैं। एक मार्च को होगा मैच लाहौर में, ऐसे न्यूज आ रहे थे। लेकिन अभी कुछ ऐसे रिपोर्ट्स आ रहे कि इंडिया पाकिस्तान में खेलने नहीं जाएंगे। तो अगर तो इंडिया नहीं जाते चैंपियंस ट्रॉफी खेलने तो वही दुबई वगैरह में होगा शायद से मैच। तो बस आज की बस इतने अपडेट्स थे। अगर तो वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना। मिलते अपने नेक्स्ट वीडियो में।